Cook with Kaushu में स्वागत है फ्रेंड्स आपका। तो आज मैंने बनाया है चावल और चने की दाल का डोसा। बहुत ही क्रिस्पी बना है और साथ में देख सकते हैं कितना जालीदार बना है। और चावल को मैंने सिर्फ एक घंटे के लिए भिगोया था। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने एक कटोरी चावल लिया है। चावल आप कोई भी ले सकते हैं, लेकिन जितना पुराना चावल होगा या टूटा हुआ चावल होगा, डोसा भी हमारा उतना ही टेस्टी बनता है। तो दो चम्मच मैंने चने की दाल लिया है और इसको हम पानी से अच्छे से वॉश कर लेंगे। जितना भी इसका गंदा पानी है इसको हम निकाल लेंगे और इस पानी को हम फेंकेंगे नहीं, इस पानी को हम पौधों में डाल सकते हैं। पौधों की ग्रोथ इससे बहुत ही अच्छी होती है। तो इस मैं इस चावल को मैंने दो बार वॉश कर लिया और अभी तीसरी बार डाल के पानी को हम एक घंटे के लिए भिगो देंगे। जितना भी टाइम आपके पास है उतना भिगो सकते हैं। तो मैंने इसको एक घंटे के लिए भिगोया था। तो एक घंटे के बाद ये अच्छे से भीग चुका है, मतलब चावल और दाल दोनों ही हाथ से अच्छे से टूट रहे हैं। अभी इसको हम पीस लेते हैं। तो मैंने पानी को निकाल लिया और मिक्सी जार में डाल लेंगे और साथ में मैंने दो आलू उबाल के रखे थे, वो इसके अंदर डाल लिए। तो आलू से हमारा जो बैटर है वो बहुत ही स्मूथ बनता है और बहुत ही अच्छे से चावल पिस जाता है। तो आधा गिलास मैंने पानी डाला है। तो पानी हम पहले थोड़ा ही डाल लेंगे, अगर थोड़ा गाढ़ा लगेगा बैटर तो हम पानी बाद में डाल के मिला सकते हैं। तो देख सकते हैं इस तरह का मैंने बैटर बिल्कुल तैयार कर लिया है और बिल्कुल बारीक पिसा आप देख सकते हैं, बिल्कुल भी मोटा नहीं है ये। तो हमें बिल्कुल बारीक पेस्ट बनाना है। और इसके साथ ही मैंने आधा चम्मच नमक डाला है और चार से पाँच पिंच मैंने मीठा सोडा की डाली है। और इसको हम पानी डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मीठा सोडा से हमारा डोसा है वो बहुत ही जालीदार बनेगा। तो इस तरह का बैटर हमें तैयार करना है, ना ही गाढ़ा करना है ना ही हमें पतला करना है। तो बैटर हमने तैयार कर लिया है। दूसरी साइड में हम पैन को गर्म कर लेते हैं। तो इधर पैन हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है, मीडियम फ्लेम रखी है और इसको हम हल्के हल्के हाथों से बैटर को अच्छे से फैला लेंगे। तो काफ़ी स्मूथली फैल जाता है। और एक साइड से जब ये सिक जाएगा तो हम इस पर तेल लगा लेंगे। तो तेल आपकी मर्ज़ी है, आप स्किप भी कर सकते हैं, बिना तेल के भी अच्छा लगता है डोसा। और दूसरी साइड से भी इसको मैंने पलट के अच्छे से पका लिया है। तो दोनों साइड से ये अच्छे से पक चुका है और काफ़ी क्रिस्पी बनता है और काफ़ी जालीदार बनता है। फ्रेंड्स, अगर मेरी रेसिपी पसंद आती है तो like, share, comment and subscribe ज़रूर करें। तो इसी तरह से हम सभी डोसों को सेक लेंगे और सारे डोसे करारे और क्रिस्पी बनते हैं। आप ज़रूर बनाकर ट्राई करें। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।